आज हम बनाने जा रहे हैं MITTE KADDU KA DAM। MITTE KADDU KA DAM बनाने के लिए हम कद्दू को बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लेंगे और उसे डीप फ्राई कर लेंगे। डीप फ्राई करने के बाद उसमें जो तेल बचेगा उसमें थोड़े से गरम मसाले, जीरा और लाल मिर्च का फ़ोरन देंगे। फिर उसमें प्याज डालेंगे और फिर उसमें बेसिक मसाले हल्दी, धनिया, जीरा, नमक, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। फिर जब हमारे मसाले थोड़े से भून जाएंगे तो उसमें कद्दू डाल देंगे। कद्दू डाल के इसे ढककर दो से चार मिनट पकने देंगे। फिर उसमें गुड़ डाल देंगे। गुड़ डाल के भी इसे थोड़ा पकने देंगे और ये हमारा सब्जी बन के तैयार है। चावल और कद्दू दम तैयार है खाने के लिए।